बेताशा तेजी से बढ़ रहे कोरोना के मद्दिनजर जहां सरकार सक्त हो रही है वेंसंबल प्रशाशन ने सकती दिखाते हुए सरकारी करमचारियों नागरी को समिट बिना माक्स वाले सो लोगों का चलानकर जुर्माना बसूला है सरकारी करमचारियों के चलानकर SDM ने साथ संदेश दिया है कि कोरोना गाइडलाइन का उलंगन करने वाला बक्षा नहीं जाएगा चाहें वे कोई भी हो आपको बता दे जहां देश भर में आज रिकोर्ड एक लाग कोरोना सरक्रमित मिले हैं संबल में भी आज 11 लोग कोरोना पॉजिटिव निकले हैं जिले में भी एक्टिप केस तेजी से बढ़कर पचपन हो गए हैं बढ़ते कोरोना केसों के बाद सदर इस्थित नई तेसेल में SDM दिपेंडरी आदम ने सकति की उन्होंने बिना माक्स डूटी कर रहे सरकारी करमचारियों और पब्लिक के लोगों के चलान का जुर्माना वसूला यही नहीं तमाम लोगों को कड़ी चेताबली भी दी कि बिना माक्स देखे तो कड़ी कारेवाई की जाएगी कोविट की दोसरी लहर का तेजी के साथ प्रसाद हो रहा है और हम लोग देख रहे हैं कि बहुत तेजी के साथ कोविट के पेसेंट की संख्या बढ़ रही है लोगों में जाग रुपता पहले जैसी लाने के लिए सबसे पहले सरकारी भागों से कारवाई हम लोगों ने शुरू किया है जिसे कि लोगों पे बीच एक संदेश जा सके और यह सरकारी कमचारी होते हुए भी आदमी माक्स नहीं लगाता है तो यह ज़्यादा गंभीर बात है इसलिए इनका चलान काड़ा है कितने लुपे का चलान काड़ा है यह 500 रुपे तर रिस्तम चलान है वो करवाई की जा रही है